हाई गाईज गुड मॉर्निंग आज हम केवलादेव नेशनल पार्क में हैं और जो यह आप देख रहे हैं यह सन्राइज पे पीकॉक है और यह है मॉनिटर लिजर्ड यह बिग लिजर्ड और यह इंडियन सारस क्रेंड और यह अपने नेश्ट पे है इस वारिष ने दो एक दिये हैं और भारत में से लाइफ टाइम जोड़ा माना जाता है यह कभी भी दूसरा जोड़ा नहीं बनाती है लाइफ में एक बार जोड़ा बनाती है मेल को जैसे ही खत्रा लगा वो फीमेल के पीछे पीछे आ रहा है और वो सीथे अपने नेश्ट पे जा रहा है जार्स के दो एग है बहुत ही संदर पच्छी है जैनियन सारा स्क्रेन लॉंग टेन श्राइब इस ब्यूटिफुल बर्ड़ यह काइट है ब्लेक काइट यह हंटर बर्ड है और इसने स्नेक को हंट किया है और यह देखिए केवलादेव नेशनल पार्क के हीरो फेंटिड स्टॉर यह भी नेस्टिंग में है तो एक की केवल पर नेस्ट बनाने के लिए जवड़ा करें और यह पुकु है पाइट क्रिस्टेट पुकु और यह बेबी है और यह बेर खारा है जो आप देख सकते हैं और यह केवलादेव नेशनल पार्क में सबसे पहले पहले आने बाले बर्ड है और यह एशियन ओपन बले श्टॉर के बच्चे हैं बच्चे बड़े हो गए हैं तो यह नीचे बतर के फीडिंग करने लगे हैं और अभी कुछी दिनों में यह यहां से चले जाएगे यह जुलाई में आते हैं और दिशम्वर के एंड तक सारे चले जाएगे और इस बार बहुत की ज्यादा संख्या में आये थे और यह लोकल मैग्रेटरी बर्ड है तो यह केवलादेव नेशनल पार्क में आके नेस्टिंग करते हैं और इसका जो नेस्टिंग टाइम है वो जुलाई से लेके और नवंबर तक होता है उसके बाद बच्चे बड़े हो जाते हैं अब अगर इस समय आप देखेंगे तो हर नेस्ट पर आपको दो यह से चार बच्चे नजर आएंगे और यह बच्चा खाना खा रहे हैं देख सकते हैं और यह कोलर्ड स्कॉप्स आउल ब्यूटिफुल आउल कार बच्ब पड़ा कोशन के से प्रका मैंधष्प्ट नेकॉ्टिट अप्रावार ठीड़ नेकॉ और अबड्स winners में उने हैं परश्मत बचबश्ट कर्ण बहुत ही सुन्दर बर्ड है और यह प्लेन प्रीनिया बहुत सुन्दर बर्ड जिसे आप और यह जुबिनाइल है तो इसके नेक पर देख सकते हैं जो बाल है फैदर है वो कम है औरुग कर दो किया वो है। झाल